अंग्रेजों से देश को आज़ादी दिलाने वाले महात्मा गांधी की 2 अक्टूबर को जयंती मनाई जाएगी। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 में गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। अहिंसा और सत्य के मार्ग पर चलने वाले बापूजी ने देश के लिए कई अनशन किए। शरीर पर एक धोती और हाथों में लाठी लिए उन्होंने लोगों को इंसानियत का पाठ पढ़ाया। महात्मा गांधी का जीवन हम सब के लिए एक प्रेरणा है। आइए उनके 152वें जन्मदिन पर आपको बताते हैं कि क्या था बापू जी का डाइट प्लान। बापू जी अपने दिन की शुरुआत नींबू पानी से करते थे। वे सुबह गुनगुने पानी में नींबू और शहद डालकर पीते थे। उनका मानना था कि इससे उन्हें पूरे दिन ऊर्जा मिलती थी। उनकी डाइट में अंकुरित चने और गेहूं शामिल होते थे। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर्स होते हैं। डाइजेशन सिस्टम भी अच्छा रहता है। गांधी जी को मीठा बहुत पसंद था। वो जलेबी और हलवे के शौकीन थे, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने मीठा खाना लगभग छोड़ ही दिया था। गांधी जी अक्सर अपने आहार में दही को शामिल किया करते थे। दही और छाछ पाचन क्रिया के लिए बेहद लाभकारी होते हैं। बापूजी रोज की डाइट में बादाम और किशमिश जरूर खाते थे। बादाम और किशमिश कई बीमारियों से बचाता है। गांधी जी शुद्ध और सात्विक भोजन को ही बेहतर मानते थे। वे शाकाहारी थे। गांधी जी खाने में बिना नमक और तेल की उबाली हुई सब्जियां लेते थे।
कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें और हमारे चैनल Asianet news Hindi को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसके नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।